नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
होमगार्ड बहाली के लिए 22 नवंबर से बोकारो में भर्ती शुरू। 22 नवंबर से बोकारो में होमगार्ड की बहाली प्रक्रिया शुरू होगी। बहाली प्रक्रिया मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम बोकारो में होगी। आपको बताते चले कि बोकारो जिले में पाँच सौ तिरपन पद पर बहाली को लेकर करीब पंद्रह हजार से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। ग्रामीण होमगार्ड जवान का पद 320 है, इसमें महिला एक सौ सत्तावन और पुरुष एक सौ तिरसठ हैं। वहीं शहरी होमगार्ड जवान का पद 233 है, इसमें महिला 116 व पुरुष 117 हैं। जिला समादेष्टा रवि कुमार कुजूर ने बताया है कि बोकारो जिले के गृह रक्षकों के नव नामांकन के लिए शारीरिक व लिखित परीक्षा अब 22 नवंबर से शुरू हो रही है। बताया है कि मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम बोकारो में उपलब्ध नहीं होने की स्थिति में क्रिकेट स्टेडियम सेक्टर चार आयोजित की जाएगी। उन्होंने कहा है कि सभी अभ्यर्थियों का बहाली प्रक्रिया प्रखंडवार होगा। उन्होंने कहा है कि इस बार ससमय और चरणबद्ध तरीके से प्रक्रिया पूरी की जाएगी। झारखंड में ईडी अफसरों की बढ़ाई गई सुरक्षा। जमीन घोटाला, अवैध खनन घोटाला समेत कई मामलों की जांच से जुड़े ईडी के अफसरों को नुकसान पहुंचाने की साजिश रची गई थी, जिसके बाद ईडी के अफसरों की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। जानकारी के मुताबिक ईडी अफसरों की सुरक्षा की जिम्मेदारी सीआईएसएफ को दी गई है। सूचना यह भी है कि इस संबंध में केंद्रीय गृह मंत्रालय के द्वारा एक पत्र भी राज्य पुलिस को भेजा गया है, जिसमें ईडी अफसरों की सुरक्षा को लेकर निर्देशित दिया गया है। ईडी के अफसरों को न सिर्फ फर्जी मुकदमे में फंसाने की साजिश रची गई थी, बल्कि ईडी के दो अफसरों के तो नुकसान पहुंचाने के लिए आरोपियों ने झारखंड के एक गैंगस्टर से भी संपर्क साध लिया था। रांची जेल में बंद गैंगस्टर के एक गुर्गे ने इसको लेकर आरोपियों ने बैठक प्लानिंग भी की थी। मामले की जानकारी मिलने के बाद ईडी के द्वारा शुक्रवार को रांची के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में छापेमारी भी की गई। झारखंड के सरकारी स्कूलों के बच्चों की होगी स्वास्थ्य जांच। झारखंड के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों की स्वास्थ्य जांच होगी। बच्चों के कान, नाक, मुंह, दांत से संबंधित रोगों के साथ साथ कुष्ठ, एनीमिया, टीबी, फ्लोरोसिस, त्वचा और मानसिक रोग की भी जांच होगी। समस्या नजर आने पर सरकार इलाज भी करवाएगी। अगर रोग गंभीर निकला तो सरकार उसका राज्य या उसके बाहर भी बेहतर इलाज करवाएगी। इसके लिए सरकार ने स्वास्थ्य जांच पुस्तिका जारी कर दी है। बता दें, शिक्षा विभाग ने सभी जिलों को निर्देश दिया है कि हर स्कूल में प्रशिक्षित आरोग्य दूत के माध्यम से स्वास्थ्य जांच कराई जाए। आरोग्य दूत 16 थीम पर बच्चों के लिए क्लास आयोजित करेंगे। इसके अलावा सभी रोगों से संबंधित विस्तार से गाइडलाइन भी जारी की गई है।
Jharkhand महिला एशियन चैंपियंस ट्रॉफी भारत व जापान के बीच होगा फाइनल मुकाबला। भारत और जापान के बीच Jharkhand महिला एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 2023 का फाइनल मुकाबला रविवार को खेला जाएगा। दोनों टीम ने शनिवार को Jharkhand की राजधानी Ranchi के मराम गोम के जयपाल सिंह मुंडा स्टोटर हॉकी स्टेडियम में अपने अपने सेमीफाइनल मैच जीतकर खिताबी मुकाबले में प्रवेश किया है। बता दें, पहले सेमीफाइनल में जापान ने चीन को दो एक से, जबकि सेमीफाइनल में भारत ने कोरिया को दो जीरो से मात दी है। चीन और कोरिया के बीच अब कांस्य पदक मुकाबला खेला जाएगा। मलेशिया ने थाईलैंड को एक जीरो से हराकर पांचवा स्थान हासिल किया है। वहीं फाइनल और कांस्य पदक मुकाबला रविवार को होगा। Jharkhand के युवाओं को पायलट बनने का खर्च उठाएगी सरकार। राज्य सरकार हर साल 30 पायलट तैयार करेगी। इसके लिए dumka हवाई अड्डा में commercial pilot licence with multi engine rating and Airbus 320 time rating प्रशिक्षण अकादमी का गठन किया जाएगा। प्रवेश परीक्षा लेकर प्रशिक्षण अकादमी के लिए अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। आरक्षण प्रक्रिया का पालन करते हुए 30 प्रशिक्षु पायलटों का चयन किया जाएगा। इनमें से 15 प्रशिक्षुओं को राज्य सरकार शत प्रतिशत छात्रवृत्ति देकर मुफ्त में पायलट बनाएगी। वहीं दो चरणों में होने वाला प्रशिक्षण dumka व नोएडा या गुड़गांव में होगा। एक बार दिए जाने वाले प्रशिक्षण पर 9 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। विज्ञान संकाय से बारहवीं की परीक्षा पास करने वाले विद्यार्थी राज्य सरकार द्वारा आयोजित की जाने वाली प्रवेश परीक्षा में बैठने के योग्य होंगे। Jharkhand आंदोलनकारियों को बकाया पेंशन देने की मांग। Jharkhand आंदोलनकारी की पेंशन तीन महीने से बकाया है। कई आंदोलनकारियों का इसी पेंशन से गुजारा होता है, वहीं दवाइयों का खर्च भी चलता है। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा ने इस बाबत डीसी से शिकायत की है। मोर्चा के जगत महतो ने कहा है कि वर्ष 2021 में Jharkhand सरकार के गृह कारा और आपदा प्रबंधन विभाग की ओर से निर्णय लिया गया था कि तीन माह तक कारा में रहने वाले आंदोलनकारियों को पैंतीस सौ रुपये प्रति माह दी जाएगी, लेकिन दो वर्ष बाद भी पाँच सौ रुपये प्रति माह जो पेंशन बढ़ाई गई उसका भुगतान नहीं किया गया है। जेल में छापे की आधिकारिक जानकारी दे ईडी। झामुमो। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने मांग की है कि ईडी को आधिकारिक रूप से यह जानकारी देनी चाहिए कि उन्हें बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में छापेमारी के बाद क्या-क्या मिला। उन्होंने कहा है कि ईडी ने छापेमारी के दौरान जो साक्ष्य जेल के अंदर से जुटाए उसे मीडिया के माध्यम से सार्वजनिक करना चाहिए। यह कौन लोग हैं जो ईडी की जानकारी को बाहर लेकर आने का काम करते हैं? जांच तो इनकी भी होनी चाहिए। ईडी जब छापे के लिए जा रही थी तो जिला पुलिस को भी ले जाना चाहिए था। उन्होंने कहा है कि सिर्फ राज्य सरकार की छवि को धूमिल किया जा रहा है। ईडी सिर्फ राजनीतिक षड्यंत्र के ताने बाने को बुनने का काम कर रही है।
2024 में 33 सरकारी छुट्टियाँ, झारखंड सरकार का फैसला। कैबिनेट ने वर्ष 2024 के लिए सार्वजनिक अवकाश की तिथियाँ तय कर दी है। अगले वर्ष एनआईए एक्ट के तहत 21 और कार्यपालक आदेश के तहत 12 दिनों की छुट्टियाँ को मंजूरी दी गई। 15 जनवरी को मकर संक्रांति, वहीं 23 जनवरी को सुभाष चंद्र बोस जयंती, 14 फरवरी को बसंत पंचमी और 24 फरवरी को संत रविदास जयंती, 1 मई को मजदूर दिवस, 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस, वहीं 19 अगस्त को रक्षाबंधन, 7 सितंबर को गणेश चतुर्थी, 17 सितंबर को विश्वकर्मा पूजा, 3 अक्टूबर को शारदीय नवरात्र और 10 अक्टूबर को दशहरा व 2 नवंबर को गोवर्धन पूजा का अवकाश घोषित किया गया है। झारखंडियों का विकास 23 वर्षों में नहीं हुआ, जयराम महतो। महुदा के पत्थरगड़िया पानी टंकी मैदान में शनिवार को झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति बाघमारा इकाई की ओर से बदलाव संकल्प जनसभा का आयोजन किया गया। सभा को संबोधित करते हुए जेबीकेएसएस के सुप्रीमो जयराम महतो ने कहा है कि झारखंड राज्य बने 23 वर्ष हो चुके हैं, लेकिन इतने दिनों में झारखंडियों का जो विकास होना चाहिए था वह नहीं हुआ। उन्होंने इसके लिए राज्य के सांसदों एवं विधायकों को जिम्मेदार बताते हुए कहा है कि इन लोगों ने राज्य के लिए सही नीति का निर्णय नहीं किया। राज्य के विधायक स्थानीय लोगों की बात को विधानसभा में रखते और उनका अधिकार उन्हें दिलाते तो राज्य के लोगों का काफ़ी विकास हुआ होता। बिहार में वेलकम टू ऑल पर झारखंड में नाई चलतो। बिहार में टीचरों की बहाली में दूसरे राज्यों के अभ्यर्थियों को भी मौका दिया गया है। उन्होंने इसका फायदा भी उठाया और करीब 12% बाहरी लोग बिहार में नौकरी पाने में कामयाब हुए। हालाँकि झारखंड का मामला अलग है, यहाँ अब भी लोग भीतरी बाहरी और 60-40 में उलझे हुए हैं। बता दें झारखंड में अब एक नया नारा भी जुड़ गया है, 60-40 नहीं चलतो नहीं चलतो। बता दें सवाल यह है कि कैसे चलतो, क्या ऐसे हालात में झारखंड को बिहार से सीख लेनी चाहिए? झारखंड में हर घर नल योजना की रफ्तार धीमी। झारखंड के लोगों को स्वच्छ पेयजल उपलब्ध कराना शुरू से ही एक बड़ी समस्या रही है। ऐसे में राज्य के लोगों के घरों तक पाइप से पानी पहुँचाने की योजना काफ़ी कारगर साबित होती। भारत सरकार ने स्वच्छ पेयजल उपलब्ध कराने के राष्ट्रीय स्तर पर अपने फंड का उपयोग कर 2019 में हर घर नल जल योजना भी शुरुआत की है, लेकिन झारखंड में इस योजना की गति बहुत धीमी है। बता दें राज्य में इकसठ लाख उनहत्तर हज़ार एक सौ बावन घरों में नल का जल पहुंचाने का लक्ष्य है, लेकिन अब तक सत्ताईस लाख बासठ हज़ार तीन सौ उनसठ घरों में ही नल जल का कनेक्शन दिया जा सका। इसका मतलब यह है कि राज्य में करीब 34 लाख से अधिक घरों में हर घर नल जल योजना का कनेक्शन ही नहीं पहुँचा है।
रिम्स छात्रों ने हॉस्टल सुरक्षा बढ़ाने की मांग की। रिम्स के हॉस्टल नंबर पाँच में गुरुवार को मेडिकल छात्र की मौत के बाद छात्रों में आक्रोश देखा जा रहा है। घटना के बाद छात्रों ने सुरक्षा व्यवस्था को बेहतर करने की मांग की है। आक्रोशित छात्रों ने कहा है कि यदि सुरक्षा मुहैया नहीं होगी तो फिर अधिकारियों से इस्तीफा की मांग की जाएगी। राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में गुरुवार को छात्र की मौत हो जाने के बाद अस्पताल प्रबंधन सवालों के घेरे में है। हॉस्टल नंबर पाँच के रूम नंबर उनासी में रहने वाले डॉक्टर मदन की मौत के बाद छात्रों में भी भय का माहौल है। हॉस्टल में रह रहे करीब 2000 छात्रों ने प्रबंधन से सुरक्षा व्यवस्था को बेहतर करने की मांग की है। Ranchi में प्रज्ञा केंद्र से लूट। राजधानी में अपराधियों का दुस्साहस कम होने का नाम नहीं ले रहा है। वो बेधड़क दिन में उजाले में आपराधिक घटना को अंजाम देने से भी गुरेज नहीं कर रहे। लूट की घटना का ताज़ा मामला चान्हो का है। यहाँ नकाबपोश अपराधियों ने हथियार की नोक पर प्रज्ञा केंद्र से पचास हजार रुपये लूट लिए। ये पूरी घटना सीसीटीवी में कैद हो गई है। पुलिस मामले में आगे की जांच कर रही है। जेएससीए में छिड़ी वर्चस्व की जंग। जेएससीए में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, वहां वर्चस्व की लड़ाई शुरू हो गई है। शुरुआत जेएससीए स्थित कंट्री क्रिकेट क्लब से हो रही है। इसी महीने कंट्री क्लब का चुनाव होना है। बता दें 2012 में क्लब बनने के बाद यह पहली बार होगा जब क्लब के पदाधिकारियों के चयन के लिए वोट किया जाएगा। बीसीसीआई के पूर्व सचिव स्वर्गीय अमिताभ चौधरी का विरोधी गुट कंट्री क्रिकेट क्लब का चुनाव लड़ेगा। विरोधी गुट की ओर से सुनील साहू को अध्यक्ष पद के लिए चुनाव लड़ाई की तैयारी है। वहीं जेएससीए की ओर से क्लब के वर्तमान अध्यक्ष राजेश वर्मा बॉबी ही अध्यक्ष पद के उम्मीदवार होंगे। दिवाली से पहले जुए के अड्डों पर पुलिस की रेड, आठ अरेस्ट। दिवाली से पहले गुमला जिले के सिसई थाना की पुलिस ने जुआरियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए शुक्रवार को आठ जुआरियों को शनिवार को जेल भेज दिया है। वहीं जेल जाने वालों में भदौली गांव निवासी राकेश पंडा, बरगांव बरटोली के नंदलाल शामिल हैं। बता दें, इन जुआरियों के पास से पुलिस ने इकतीस हजार चार सौ सत्तर रुपये कैश, पचास ताश की गड्डी, दो चटाई, नौ बाइक व अन्य सामान भी बरामद किए हैं। यह जानकारी एसपी हरविंद्र सिंह ने दी है। उन्होंने कहा है कि जुआरियों के खिलाफ आगे भी कार्रवाई जारी रहेगी। टीपीसी का हार्डकोर नक्सली कुलेश्वर यादव पलामू से अरेस्ट। उग्रवाद उन्मूलन की दिशा में लोहरदगा पुलिस को एक बार फिर बड़ी उपलब्धि हासिल हुई है। लोहरदगा पुलिस ने प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन टीपीसी के हार्डकोर नक्सली कुलेश्वर कुमार यादव उर्फ डिटोल यादव को लेकर विशेष छापेमारी अभियान चलाया। इसी क्रम में उसे पलामू से गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। इस संबंध में लोहरदगा के पुलिस कप्तान हरीश बिन जामा ने शनिवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर जानकारी दी है। एसपी के निर्देश पर पेशरार थाने में मामला दर्ज कराया गया। पेशरार थाना प्रभारी अख्तर अली के नेतृत्व में टीम का गठन कर आरोपी नक्सली का मोबाइल ट्रेस कर उसे पलामू से गिरफ्तार किया गया है।
आरएसएस के संघ शिक्षा वर्ग में होगा बदलाव। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के हाल के सालों में समय के कदम ताल करते हुए समाज और स्वयंसेवकों की जरूरतों के अनुसार अपने गणवेश से लेकर कार्यक्रमों तक में बदलाव किए गए हैं। अब संघ अपने स्थापना के अंठानवे साल बाद संघ शिक्षा वर्ग में बदलाव की तैयारी की है। बता दें, नया पाठ्यक्रम लगभग तैयार कर लिया गया है। गुजरात के भरूच में संघ के अखिल भारतीय कार्यकारी मंडल की बैठक में इस पर विस्तृत चर्चा होगी। बदलाव की विधिवत घोषणा संघ के प्रतिनिधि सभा की बैठक में की जाएगी। ईडी के लिए लिखी गई कैदियों की चिट्ठियों को जेल प्रशासन ने दबाया। झारखंड के रांची स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में शुक्रवार शाम की गई छापेमारी में ईडी को कई ऐसे सबूत मिले हैं जिससे जेल प्रशासन कटघरे में है। ईडी के अनुसार जेल प्रशासन ने खुलेआम नियम कानून की धज्जियाँ उड़ाई है। बता दें, जेल में रह रहे कई कैदियों ने ईडी, राज्य सरकार व केंद्र सरकार के नाम अलग अलग शिकायतों को लेकर पत्र लिखे थे, जिन्हें बिना भेजे ही जेल प्रशासन ने अपने रजिस्टर में डिस्पैच दिखा दिया। ईडी को छापेमारी में कुछ ऐसे पत्र भी मिले हैं जिन्हें कैदियों ने ईडी के नाम लिखा था और आगाह किया था कि ईडी के अधिकारियों के विरुद्ध जेल में प्रेम प्रकाश कुछ लोगों के साथ मिलकर साजिश रच रहा है। एक चिट्ठी में ईडी के अधिकारी को जान का खतरा होने की बात भी लिखी हुई है। रांची यूनिवर्सिटी के छात्रों ने किया जमकर हंगामा। शनिवार को रांची विश्वविद्यालय के छात्रों ने जमकर हंगामा किया। शहीद चौक स्थित कुलपति के कार्यालय का बाहर से ही ताला जड़ दिया था। सिंडिकेट की बैठक होनी थी। हंगामे के कारण देर से बैठक शुरू हुई। दरअसल यूजी के छात्रों का समय से रिजल्ट नहीं निकला, जिसके कारण छात्रों को परेशानी हो रही है। विश्वविद्यालय प्रशासन की सुस्ती के कारण रांची विश्वविद्यालय के करीब छियालीस छात्रों का भविष्य दांव पर लगा हुआ है। छात्रों का कहना है कि 2017-20 और 2018-21 में यूजी कोर्स में दो पूरक विषय पढ़ना था। रांची विश्वविद्यालय ने एक ही पेपर की परीक्षा ली, जिसके समाधान को लेकर 2023 में विश्वविद्यालय ने स्पेशल परीक्षा लेने का वादा किया था। रांची विश्वविद्यालय ने प्रथम एवं तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा ली, लेकिन चार माह बाद भी रिजल्ट नहीं आया। जेएसएससी परीक्षा में त्रुटि मामले की हो न्यायिक जांच। नगरपालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में त्रुटियों के कारण पाँच केंद्रों की परीक्षा रद्द कर दी गई है। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा की गई इस गलती के कारण बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है। झारखंड विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने इसे लेकर न्यायिक जांच की मांग उठाई है। उन्होंने कहा है कि राज्य के युवाओं में सरकार के प्रति असंतोष का भाव है। जिन अभ्यर्थियों पर आवाज़ उठाने के कारण केस दर्ज किया गया, सरकार अविलंब केस वापस ले। त्रुटि मात्र पाँच परीक्षा केंद्रों पर ही क्यों और कैसे हुई है, यह एक अति संवेदनशील मामला है।
नवंबर में अपने गांव आएंगी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 22 नवंबर को बादाम पहाड़ व अपने गृह क्षेत्र रायरंगपुर आ रही हैं। यहां वह रेलवे के विकास कार्य का शिलान्यास करेंगी। उनके साथ रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव के भी आने की संभावना है। दक्षिण पूर्व रेलवे के महाप्रबंधक अनिल कुमार मिश्रा शनिवार सुबह बादाम पहाड़ सेक्शन का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने राष्ट्रपति के प्रस्तावित कार्यक्रम के लिए आयोजन स्थल, हेलीपैड, सेफ्टी सहित अन्य की समीक्षा की। पत्रकारों से बात करते हुए महाप्रबंधक ने बताया है कि रायरंगपुर राष्ट्रपति का गृह क्षेत्र है। ऐसे में स्टेशन डेवलपमेंट के लिए कई विकास कार्य होने हैं। पलामू में एक मां ने तीन बच्चों को तालाब में फेंका, फिर खुद दी जान। हैदरनगर थाना के मोकहर कला पंचायत के पसियाडीह गांव से शनिवार की सुबह एक हैरान कर देने वाली घटना सामने आई है। यहां एक मां ने पहले अपनी दो बेटियों व एक बेटे को तालाब में फेंक दिया और फिर खुद तालाब में कूदकर जान दे दी। तालाब में डूबने से एक पाँच वर्षीय पुत्र कर्ण उर्फ मोदी व सात वर्षीय पुत्री लाडली सहित मां निर्मला देवी की मौत हो गई। गनीमत रही कि एक बच्ची को ग्रामीणों के सामूहिक प्रयास से बचा लिया गया। घटना शनिवार सुबह साढ़े आठ बजे की है। Jharkhand बीजेपी ने कांग्रेस पर लगाया भारतीय राजनीति को प्रदूषित करने का आरोप। Jharkhand बीजेपी के प्रदेश महामंत्री ने आरोप लगाया है कि ईडी की कार्रवाई और मिले वॉइस मैसेज ईमेल से साफ हो गया है कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस पार्टी चुनाव में बड़े पैमाने पर वोट खरीदने के लिए पैसे के दुरुपयोग की योजना बना रखी थी। कांग्रेस की परंपरा ही लोकतंत्र को कलंकित करने की है। उन्होंने कहा है कि छत्तीसगढ़ कांग्रेस के चुनाव खर्च के लिए लाए गए करीब पाँच पॉइंट तीन नौ करोड़ नगद रुपए को प्रवर्तन निदेशालय ने कैश कोरियर असीम दास के होटल और कार से किए बरामद किया है। वहीं उन्होंने आरोप लगाया है कि सट्टेबाज सिंडिकेट के प्रमोटर्स विदेश में बैठे हैं, यह राष्ट्र के लिए ही खतरा जैसा है। Ranchi के थोक बाजार में प्याज के दाम कम लेकिन खुदरा महंगा। भारत सरकार ने प्याज की बढ़ती कीमत को नियंत्रित करने के लिए कई कदम उठाए हैं, इसलिए राज्य के थोक बाजार में प्याज की कीमत में 12 से 15 रुपये प्रति किलो की कमी आई है। लेकिन क्या इस कमी का असर उन ग्राहकों पर पड़ेगा जो सब्जी मंडी से एक किलो और आधा किलो प्याज खरीदते हैं? बता दें, दुकानदारों ने प्याज की खुदरा कीमत में कोई कटौती नहीं की है। जहां थोक प्याज बाजार में पैंतीस रुपये प्रति किलो बिका, वहीं खुदरा सब्जी बाजार में प्याज की कीमत दोगुनी होकर सत्तर रुपये प्रति किलो हो गई है।
सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में देवघर की लॉन बॉल खिलाड़ी छोटी ने गोल्ड जीता। झारखंड के देवघर की बेटी छोटी कुमारी ने राष्ट्रीय खेल में स्वर्ण पदक जीतकर इतिहास रच दिया है। उसने झारखंड के लॉन बॉल के महिला सिंगल्स में पहली बार स्वर्ण पदक दिलाया है। गोवा में चल रहे सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल में छोटी ने लॉन बॉल महिला एकल स्पर्धा में दिग्गजों को मात देकर गोल्ड मेडल हासिल किया है। उन्होंने यह सफलता मात्र 20 वर्ष की उम्र में ही हासिल की है। उसकी यह सफलता इसलिए भी खास है क्योंकि उन्होंने विपरीत परिस्थितियों में यह मुकाम हासिल किया है। उसके पिता किराने की दुकान चलाते हैं। पूरे इवेंट में शानदार खेल दिखाते हुए छोटी ने केवल दिल्ली से एक मैच हारने के बाद चैंपियन बनने तक का सफ़र पूरा किया है। धन्यवाद।